नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे भारत के सबसे रिस्पेक्टेड उद्योगपतियों में से एक रतन टाटा के बारे में। रतन टाटा ने टाटा ग्रुप को एक नए लेवल पर पहुंचाया और कई एरियाज में आगे बढ़ाया है। उनकी कहानी सिर्फ सक्सेस की नहीं, बल्कि संघर्ष, समर्पण और अच्छे संस्कारों की भी है। आइए जानते हैं उनके जीवन से जुड़ी कुछ खास बातें जो उन्हें एक इंस्पिरेशन बनाती हैं। दोस्तों, क्या आप इमेजिन कर सकते हैं कि अरबों खरबों की कंपनी के मालिक रतन टाटा कितना सिंपल जीवन जीते हैं? वे भारत के सबसे अमीर आदमियों में से एक हैं, लेकिन फिर भी सादगी और विनम्रता उनकी पहचान है। उन्होंने आज तक खुद के लिए कोई बड़ा घर नहीं खरीदा और एक साधारण घर में रहते हैं। उनकी सादगी ही उनकी सबसे बड़ी खूबसूरती है। रतन टाटा का जीवन पूरी तरह से काम और समाज सेवा को समर्पित रहा है। उन्होंने कभी शादी नहीं की। एक इंटरव्यू में उन्होंने बताया था कि उनकी जिंदगी में चार बार शादी करने का समय आया, लेकिन किस्मत को कुछ और ही मंजूर था। हर बार किसी न किसी कारण से उनकी शादी नहीं हो पाई। उन्हें इस बात का कोई दुख नहीं है, क्योंकि उन्होंने अपना जीवन एक मकसद के लिए समर्पित कर दिया है। रतन टाटा का जीवन हमेशा से इतना आसान नहीं था। उनका बचपन बहुत संघर्षों से भरा रहा। जब वे सिर्फ दस साल के थे, तभी उनके माता पिता का तलाक हो गया। ऐसे कठिन समय में उनकी दादी नवजबाई टाटा ने उनका पालन पोषण किया। इस मुश्किल समय ने उन्हें जिंदगी में मजबूती और खुद पर निर्भर रहना सिखाया। चैप्टर चार। कई लोग सोचते हैं कि रतन टाटा को टाटा ग्रुप विरासत में मिला होगा, लेकिन ऐसा नहीं है। जब वे टाटा ग्रुप में शामिल हुए तो उन्होंने शुरुआत बिल्कुल नीचे से की थी। उन्हें कंपनी की एक छोटी यूनिट में काम करने का मौका मिला, जहां उन्हें लोहे की पट्टियां उठानी पड़ती थीं। वे चाहते थे कि उनकी यात्रा हर लेवल से हो और उन्होंने इसे बहुत अच्छी तरह से निभाया। चैप्टर पांच। रतन टाटा का सपना था कि हर भारतीय परिवार के पास एक सस्ती कार हो और इसी सपने को पूरा करने के लिए उन्होंने दुनिया की सबसे सस्ती कार टाटा नानो बनाई। हालांकि नानो उम्मीद के मुताबिक सफल नहीं रही, लेकिन रतन टाटा का यह प्रयास इंडियन ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री के लिए एक नया मोड़ था। चैप्टर छह।
साल 2000 में रतन टाटा ने एक ऐसा काम किया जिसने पूरी दुनिया को हैरान कर दिया। उनके नेतृत्व में टाटा ग्रुप ने ब्रिटेन की फेमस चाय कंपनी टेटली को खरीद लिया। यह किसी इंडियन कंपनी द्वारा विदेशी कंपनी का सबसे बड़ा अधिग्रहण था। यह रतन टाटा की दूरदर्शिता और नेतृत्व क्षमता का जीता जागता उदाहरण था। चैप्टर सात। रतन टाटा का मानना था कि भारत को अपनी खुद की कार चाहिए, एक ऐसी कार जो पूरी तरह से भारत में बनी हो। और इसी सोच के साथ उन्नीस सौ अट्ठानवे में टाटा मोटर्स ने भारत की पहली स्वदेशी कार टाटा इंडिका लॉन्च की। शुरुआत में इस कार को काफी संघर्षों का सामना करना पड़ा, लेकिन बाद में यही कार इंडियन मार्केट में एक बड़ी सफलता साबित हुई। चैप्टर आठ। बहुत कम लोग जानते हैं कि रतन टाटा ने अपने करियर के शुरुआती दिनों में अमेरिका में भी काम किया था। वे न्यूयॉर्क में वास्तुकला की पढ़ाई कर रहे थे और वहां कुछ समय के लिए नौकरी भी की। लेकिन जब उन्हें भारत में टाटा ग्रुप में काम करने का मौका मिला तो वे अपने देश वापस आ गए। चैप्टर नौ। रतन टाटा को उनके साहसिक फैसलों के लिए जाना जाता है। जब उन्होंने टाटा ग्रुप के लिए ब्रिटिश मोटर कंपनीज जैगुआर और लैंड रोवर खरीदी तो कई लोगों ने उनके इस कदम पर सवाल उठाए। लेकिन रतन टाटा को अपने फैसले पर भरोसा था और उनका यह फैसला बाद में बहुत सफल साबित हुआ। चैप्टर दस। क्या आप जानते हैं कि रतन टाटा पायलट बनना चाहते थे? जी हां, जब उन्होंने अपनी पढ़ाई पूरी की तो उन्हें एयर इंडिया से एक नौकरी का ऑफर मिला था। लेकिन तब जे आर डी था, जो कि टाटा ग्रुप के उस समय के अध्यक्ष थे, उन्होंने रतन टाटा को टाटा ग्रुप में शामिल होने का सुझाव दिया और इसी कारण वे ग्रुप का हिस्सा बने। चैप्टर ग्यारह। रतन टाटा भारत के सबसे अमीर लोगों में से एक हैं, लेकिन उनके पास व्यक्तिगत प्रॉपर्टी का बहुत बड़ा हिस्सा नहीं है। उनके पास जो भी संपत्ति है वह टाटा ग्रुप की अलग-अलग ट्रस्ट्स के माध्यम से चलती है। यही कारण है कि रतन टाटा फोर्ब्स के सबसे अमीर आदमियों की लिस्ट में सबसे ऊपर नहीं आते। चैप्टर बारह। रतन टाटा के लिए सिर्फ पैसा कमाना ही जिंदगी का उद्देश्य नहीं रहा। उन्होंने हमेशा से ही समाज सेवा को इंपॉर्टेंस दी है। टाटा ग्रुप की कमाई का बड़ा हिस्सा समाज के भलाई के कामों में लगाया जाता है। उन्होंने शिक्षा, स्वास्थ्य और गांव के विकास के लिए बहुत बड़ा योगदान दिया है।
ओत्रो। दोस्तों, रतन टाटा का जीवन हमें सिखाता है कि सफलता और विनम्रता एक साथ चल सकते हैं। उनकी कहानी यह बताती है कि बड़ा पद और सादगी एक साथ रह सकते हैं। उनकी कहानी हमें इंस्पायर करती है कि हम भी अपने जीवन में बड़े सपने देखें और उन्हें पूरा करने के लिए मेहनत करें। यह भी सिखाती है कि सफलता के साथ साथ समाज के प्रति अपनी जिम्मेदारी को कभी न भूलें। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। धन्यवाद।